हेलो डियर स्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, हाव आर यू, आई होब यू आर फाइन, ओके, हमने कल मॉडर्न इंग्लिस स्टेंडर फर्स्ट का थर्ड लेसन पढ़ा था, दालोयन अन्दा माउस, सेर और एक चूहा, इसके बारे में हमने ये स्टोरी पड़ी थी, हमने पूरी नहीं पड़ी थी, हमने या तक पड़ी थी, जो चूहे चूहे ने भीक मांगी, कि स्रिमान मुझे छोड़ दीजिए, मैं आपकी किसी दिन मदद कर दूँगा, ठीक है, हमने या तक पड़ा था, जब सेर ने ये सुना, विचूहा बोल रहा है कि मैं आपकी मदद कर सकता हूं, तो सेर को इस बात पर हसी आई, ठीक है, जब ये सेर ने सुना, ये लाफट लावड लिवा जोर से हसा, एंड लेट दा माउस गो, और चूहे को जाने दिया, बट ए फ्यू डेज, फ्यू मिन्स थोड़े, डेज मिन्स दिन लेटर बाद में, कुछ ही दिनों के दा लोयन शेर वाज काट पकड़ा गया, इन एंटर सनेट, हंटर मिन्स शिकारी, नेट मिन्स जाल, हंटर सनेट, शिकारी के जाल में फस पकड़ा गया, इसलिए लेट वेरी लावड लिवा जोर से धाड़ा, दा माउस गेम आउट ओफिट सूल, तो चूहे को सुनाई दि बिल से भार आ गया, एंड बिगेन टू नीबल, उसने शुरू कर दिया, नीबल कुतरना, दा नोट्स गांठे, ओफ दा नेट, जाल की, जिस जाल में पकड़ा गया था, उस जाल की गांठे है, वो कुतरनी शुरू कर दी, चूहे ने, एंड, सेट दा लोयन फ्री, जो शे का धन्यवाद किया, ठीक है, कल हमने जो ये लेसन इतना बढ़ा था, यहां तक इसके वर्ड मिनिंग किये थे, आज हम यहां से, और यहां तक हमने लेसन पूरा कर लिया, इसके आज वर्ड मिनिंग करेंगे, ठीक है, लक, लक मिन्स भाग्या, डिजिटिनी भाग्या, रोय option जो सही है correct option जो सही option है उसको में टिक करना है the lion was sleeping under a यह हमने पढ़ा था story में the lion है the lion was sleeping under a tree तो हमें tree को टिक कर देंगे यह हमने tree को टिक कर दिया the lion begin to love जो share है उसको हसी आई begin to love किस बात पे चुहे की बात पे जब चुहे ने यह बोला था कि इस रिमान मुझे छोड़ दीजिए मैं आपकी किसी दिन सहीता कर दूँगा इस बात पर share को हसी आई थी चुहे की बात पर तो हमने माउस को टिक कर दिया the lion was very powerful वो बहुत सक्तिसाली था powerful को हमने टिक कर दिया ठीक है आज आप लोगों को word meaning और यह multiple choice question ही homework में करने है और यह पूरा lesson आपको read करना है दो-तिन बार और revise करना है और word meaning learn करने है ओके thank you have a nice day बच्चो